हेलो बच्चों, welcome back to my channel. और आज अपन जो डिस्कस करने जा रहे हैं वह है percentage, percentageyieldofreaction, percentageyieldofreaction। इसका मतलब यह है कि जो कोई रिएक्शन हो रही है उसके अंदर जो प्रोडक्ट बन रहा है ना, उसकी यील्ड वाकई में कितनी आ रही है। मतलब मैं ये कहूँ कि एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊं आपको, ये है आपका कैल्शियम कार्बोनेट, और इस कैल्शियम कार्बोनेट को जब मैं हीट करता हूँ तो आपको पता है कि कैल्शियम ऑक्साइड बनता है और CO2 क्या बनती है, गैस बनती है। ये बात क्लियर है। अच्छा, रिएक्शन आपको जब भी ध्यान रखना, जब भी कुछ भी करो आप मोल कॉन्सेप्ट में तो रिएक्शन should be balanced. तो ये रिएक्शन अभी अपनी बैलेंस्ड है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब मैं कह सकता हूँ कि अकॉर्डिंग टू द स्टोइकियोमेट्री अगर इसका एक मोल काम आता है तो इसका एक मोल बनता है और इसका भी एक मोल बनता है, क्योंकि रिएक्शन अपनी कैसी है, बैलेंस्ड है। तो मैं स्टोइकियोमेट्री लगा सकता हूँ और मैं बता सकता हूँ। अब ये कह देता हूँ मैं यहाँ पे कि सपोज मैंने यहाँ वन मोल लिया है कैल्शियम कार्बोनेट का, तो बताओ जब मैंने इसका वन मोल लिया है तो ये अगर मैं कहूँ कि कंप्लीटली मतलब हीट कर दिया इसको और कंप्लीटली क्या हुआ, डिकम्पोज हो गया, तो ये कितना बनेगा आपका, वन मोल बनेगा। मतलब कितना बन गया, 44 ग्राम CO2 बना कि नहीं बना। ये बात तो अपने को समझ में आ रही है। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि अगर, अगर, अगर अपना ये वन मोल लिया है तो 44 ग्राम CO2 theoretically बनना चाहिए। कितना बनना चाहिए, 44 ग्राम। ये है आपका थ्योरेटिकली, मतलब जो अपन यहां से थ्योरेटिकली बात कर रहे हैं कि अपना इतना बनना चाहिए, ठीक है। अब सपोज करो, मान लो कि एक्चुअली 22 ग्राम CO2 है वो ऑब्टेन हुआ है। कितना हुआ है, 22 ग्राम ही हुआ है। होना कितना चाहिए था, 44 ग्राम, और हो 22 ही रहा है। तो यहां पर आपसे बोले कि इसकी परसेंटेज यील्ड कितनी आ रही है, तो इस केस में आप ये कहेंगे कि जो परसेंटेज मेरी यील्ड आ रही है, तो अपन बेटा ये कहते हैं यहाँ पे कि एक्चुअली कितना ऑब्टेन्ड हुआ है, मतलब actual yield upon theoretical yield 44 into hundred. तो यहां से अपन जब गुणा भाग करेंगे तो कट जाएगा 2 से, तो अपनी यील्ड कितनी आ गई, 50% आ गई। अब बात यह आ रही है सर इसका फॉर्मूला क्या होगा, तो देखो फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल सा है कि परसेंटेज यील्ड का जो फॉर्मूला होता है उसमें अपन ये कहते हैं कि एक्चुअल में कितना बन रहा है, actual yield upon theoretically yield, theoretical yield into 100। या फिर फिर मैं ऐसा कहूं कि एक्चुअल में क्या बोलूं मैं कि actual amount of product obtained, कि एक्चुअल में कितना प्रोडक्ट का अमाउंट ऑब्टेन हो रहा है, तो 22 हो रहा है।
और थ्योरेटिकल का मतलब ये बोलूं फिर मैं कि थ्योरेटिकल या stoichiometry amount of product obtainable, कि एक्चुअल में थ्योरेटिकली या स्टोइकियोमेट्री की फॉर्म में बात करें तो कितना प्रोडक्ट है वो ऑब्टेनेबल है। तो ऑब्टेनेबल कितना है, 44, 142, सॉरी 122 रहा है और ऑब्टेन, समझ आ रही है बात, और थ्योरेटिकली बनना कितना चाहिए था 44। तो ये कहेंगे कि इस पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए जो मैंने बोला है उसकी यील्ड कितनी आएगी यहाँ पर, इसके लिए 50%। मतलब अपना फॉर्मूला क्या बन गया, अपना फॉर्मूला यहाँ से ये बन गया है कि परसेंटेज यील्ड का आपको अगर फॉर्मूला निकालना हो तो बेसिकली मैं लिख दूं क्या, क्या चीज भाई साहब, actual yield upon theoretical yield into 100। बिल्कुल सी सिंपल सी चीज थी परसेंटेज यील्ड ऑफ रिएक्शन जो मैंने आपको समझाई है। ओके बेटा, थैंक यू, बाय बाय।